नमस्कार, जय हिंद, कैसे हो आप लोग? देखिएगा, अभी CRPF की जो वैकेंसीज आपकी आई हैं, सभी को पता लग गया इस नोटिस के बारे में, और पेपर भी आप जल्द ही फॉर्म भी भरने शुरू हो जाएंगे। लेकिन सबसे मेन जो पॉइंट है आज उसी के बारे में बात करेंगे। और अगर एक एक स्टेप आपको समझ में आ जाता है, जो चीज़ मैंने बताई है अगर आप वो कर लेते हो, उसी स्टेप के अनुसार आप चलते हो, तो सिलेक्शन की हंड्रेड परसेंट गारंटी यहाँ पर है। पहली बात तो ये कि जितने भी बच्चों ने अभी तक मेरी वीडियो देखी है, जहां पर मैंने बोला था कि आपका लाइसेंस कैसा रहना चाहिए, अगर आपकी ड्राइवरी का आपका लाइसेंस है तो आप आराम से सिलेक्शन निकाल लोगे, उसमें आपको कोई भी ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन जो अदर वैकेंसीज रह जाती हैं उनके लिए भी मैं तरीका साथ साथ लेके चलूंगा। यहाँ पर स्टेप वाइज एक एक चीज़ बताई जाएगी कि कैसे ये लेटर हमारे भी सर हाथ में आ जाए, है ना, बहुत जरूरी है। चलो उसी बारे में बात करेंगे, एक एक चीज के बारे में ध्यानपूर्वक समझेंगे, पेशेंस बना के रखना है। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा ही जरूरी रहने वाली है, ठीक है। तो यहाँ से हम शुरुआत करते हैं। जैसे कि बात की गई है, देखिएगा कल जैसे ही मैंने वीडियो बनाई थी और मैंने बताया था कि आपके लिए जो ड्राइवरी के लिए है टेंथ और डीएल तो चाहिए चाहिए आपको हैवी वाला। अभी बात कर लेते हैं, यहाँ जो स्टेप मैंने लिखवाए हैं यहाँ पर साफ साफ देखिएगा, यहाँ पर चीज़ों के बारे में जिक्र किया गया है। और यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि सर पहले रिटन टेस्ट होगा, फिजिकल टेस्ट भी होगा हमारा, साथ में आपका स्टैंडर्ड यानी मेजरमेंट टेस्ट भी होगा। फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट में मतलब जो आँख हाथ वगैरह चेक करते हैं उन्हीं को बोला जाता है। जो मेजरमेंट में आपका वो भी आता है, आपकी चेस्ट कितनी है और हाइट कितनी है, इन सब चीज़ों के बारे में आता है। साथ साथ क्या आता है, जो ट्रेन टेस्ट होता है, ये क्या चीज़ है। अभी जैसे कि ड्राइवरी के लिए आपने फॉर्म डाला है उसके लिए भी बात करेंगे, और जैसे कि आप कोई धोबी या नाई या इन प्रकार की सभी पोस्टों में बैंड वाला इनमें पोस्ट में अप्लाई करते हो, वहाँ पर आपको टेस्ट होगा। कहीं ये सोचे कि सिलेक्शन ऐसे ही हो जाएगा, इस चीज़ का ध्यान रखना। ये चीज़ें आपने आपको किसी ने नहीं बताई होगी। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जैसे ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कट ऑफ आपके सामने होगी तभी तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आएगा और सीधा आपका फिर सिलेक्शन आपके सामने होगा, ठीक है। अभी बात कर लेते हैं, सबसे पहला स्टेप मैंने जो कि आपको बताया कि रिटन टेस्ट होगा। यहाँ पर आपका चार पार्ट में आपके अलग अलग रहता है। हिंदी लेना चाहते हो तो हिंदी ले सकते हो, इंग्लिश लेना चाहते हो तो इंग्लिश। सिलेबस कैसा रहेगा, SSC जीडी के बिल्कुल डिट्टो सिलेबस रहना है। सौ क्वेश्चन आने हैं, सौ नंबर का आपका पेपर रहेगा, जिसमें रीजनिंग, जीएस और साथ साथ मैथ और इंग्लिश लेना चाहते हो तो इंग्लिश, या वरना हिंदी से भी आप लगा सकते हो। अब बात कर लेते हैं जैसे कि फिजिकल टेस्ट के बारे में बात की गई, यहाँ मेल और फीमेल के बारे में अलग अलग दिया हुआ है। पांच किलोमीटर होंगे चौबीस मिनट, आराम से कर लोगे पांच किलोमीटर। अगर कोई आर्मी की तैयारी करने वाले लड़के से बोल दे कि वे पांच किलोमीटर आपको दौड़ लगानी है, चौबीस मिनट में आराम से मार देगा, बीस बीस मिनट अठारह अठारह मिनट में मार देते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं।
महिलाओं के लिए क्या है, 24 मिनट दिए जाएंगे। यहां पर क्या है कि दो कैटेगरियों में डिवाइड किया गया है। अभी क्या है, अगर महिलाओं का देखता हूं तो सीधा 24 मिनट की बात की है तो 1.6 क्या दे रखी है किलोमीटर देना है आपको, और वो भी कितने मिनट में देने देने हैं। यहाँ पर यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये 8 मिनट की बात की, 8 मिनट और 30 सेकंड की बात की है यहाँ पर, ठीक है। डेढ़ किलोमीटर आराम से हो जाएगा, डेढ़ किलोमीटर से 100 मीटर ज़्यादा, ठीक है। अगर मैं अदर डिटेल्स के बारे में बात करता हूं, जैसे कि चेस्ट के बारे में, मेन चीज़ है हाइट और चेस्ट, ये आपके दिमाग में सवाल आता है, बार बार पूछते हो, तो यहाँ पर देखिएगा। अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ हाइट के बारे में, मेल और इधर सभी कैटेगरियों को रखा, बस एसटी कैटेगरी को इससे अलग रखा गया है। यहाँ पर देखिएगा 170 आपकी क्या रहनी चाहिए, सेंटीमीटर में दे रखी है, 170 सेंटीमीटर हाइट रहनी चाहिए। चेस्ट आपकी 80 से पिचासी की रहनी चाहिए। ये क्या है, 80 आपकी चेस्ट रहेगी, 5 सेंटीमीटर का क्या होता है इसमें फलाव होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर एसटी की बात की जाए तो एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ऐसे ही यहाँ पर बात की जाए तो छिहत्तर पॉइंट क्या है इक्यासी, और 5 सेंटीमीटर का फलाव इसमें भी आता है, ठीक है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं फीमेल में। फीमेल में क्या है, बस आपकी क्या है हाइट मेजरमेंट होगी एक सौ सत्तावन और 150 किसका है, एसटी का है। अगर आगे के पॉइंट पर बात कर लेते हैं तो जहां पर मैंने ये बात की थी कि ट्रेन टेस्ट क्या होगा यहां पर, क्योंकि अभी तक किसी ने इसके बारे में जिक्र नहीं किया, क्योंकि ये सबसे ज्यादा जरूरी है और ये भी आपका क्या है, आपको नंबर मिलेंगे, इसके ऊपर भी आपको नंबर मिलेंगे। लेकिन हर बच्चे को अगर 20 नंबर उसको नहीं आते हैं तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। क्वालिफाई नंबर कितने रहने चाहिए, 20 रहने चाहिए। 50 नंबर का टेस्ट होगा। सर ये है क्या, जैसे कि आपने ड्राइवरी के ऊपर डाला है फॉर्म, तो आपसे गाड़ी चला के देखेंगे, ऐसे नहीं कि हैवी लाइसेंस बना के चले गए और बोल दे कि हम तो ड्राइवर लगेंगे। यानी जैसे ही फिजिकल और मेजरमेंट हो जाएगा उसके बाद आपका ये टेस्ट होना है, कंपलसरी है। और इवन साथ साथ इन्होंने यहाँ पर भी ये भी दे रखा है, कुछ पोस्ट ऐसी हैं जैसे प्लम्बर की है, इलेक्ट्रीशियन की है, इन सभी कैंडिडेट को क्या करना पड़ेगा, इनके परफॉर्मेंस के हिसाब से चीज़ों को देखा जाएगा कि आपने प्लम्बर का भरा है तो क्या आपको काम आता है या नहीं आता, इस चीज़ का ध्यान रखना आपको। तो थोड़ा बहुत सीख लेना, 20 नंबर क्वालिफाई क्वालिफाई है, हो जाएगा आराम से, ठीक है। आपको ऐसे हाथ में कुछ दे देंगे और आपको करवाने के लिए बोल देंगे, ठीक है, आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्वालिफाइंग नेचर है। और जैसे ही इसके बाद की बात करते हैं, जैसे ही आप इसको क्वालिफाई करते हो उसके बाद आपका मेडिकल होगा। अब बात करते हैं सबसे पहले स्टेप की, जहां पर आपको क्या देना है, टेस्ट देना है। जीडी की बुक लेनी है, जीडी की बुक ले सकते हो आराम से। सिलेबस पूरा का पूरा है, मैं पूरा सिलेबस बताने लग जाऊं तो इवेंट बहुत ज्यादा लंबा चला जाएगा। सिलेबस देखा जाए तो पूरा डिट्टो जीडी वाला है।
बात रही सिलेक्शन की, तो अगर आपको, अगर आपने ड्राइवरी के ऊपर पोस्ट डाली है तो ये मान के चल लीजिएगा, अगर आपको 40% भी नंबर आते हैं जर्नल वाले बच्चे, हाँ मैं जर्नल वाले बच्चों के बारे में बात कर रहा हूं, जिसके भी 40% यानी 40 नंबर तक भी आते हैं ड्राइवरी में, मैं यहां पर हूं लिख के देता हूं 101% आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर अदर ट्रेड्स की बात करें तो यहां पर वेरिएंट देखने को मिल सकता है, है ना, यहां पर वेरिएंट हो सकता है, ठीक है, लेकिन शुरुआती स्टेज में आप निकल सकते हो, यानी आप अपना स्कोर 50 या 50 से ऊपर लेके मान के चल सकते हो, तो आपका इन सभी पोस्टों में क्या है, सिलेक्शन। आगे की ओर जितनी भी स्टेज आपकी आती है वो आपको धीरे धीरे क्वालिफाई करनी है, आराम से आपका सिलेक्शन निकला। बुक कौन सी लेनी है, जितनी भी जीडी की बेस्ट बुक आपको बता रखी है, जैसे कि किरण की ले सकते हैं हम, प्रैक्टिस सेट ले सकते हैं, भाई घटना चक्कर के हम जीएस की बुक ले सकते हैं, और स्पीडी की हम स्टेटिक जीके की बुक ले सकते हैं। मैथ्स और रीजनिंग की कोई भी बुक मत लेना। अगर हिंदी लेते हो तो हिंदी हिंदी की बुक आप कोई भी मार्केट में गए लूसेंट भी आती है वो भी ले सकते हैं। इंग्लिश की तैयारी करो तो प्लिन टू पैरामाउंट आप ले सकते हो, ठीक है, ठीक है। ये सभी जानकारी आपको देनी थी और यही सब जानकारी आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है और इसके ऊपर जरूर ध्यान रखना, ये वाली पोर्शन के ऊपर। ये वाला पोर्शन क्या है, टेंथ क्लास के लिए, ठीक है ना। चलो यहाँ तक अपना ध्यान रखिएगा और कैसा लगा आपको जरूर बताइएगा। अगर अदर कोई भी इंफॉर्मेशन आपको लेनी है तो जुड़े रहिएगा RESULT GURU के साथ। धन्यवाद, ध्यान रखिएगा, जय हिंद।